नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं आज के इस नए यूट्यूब के वीडियो में। कल हमने पेश किया था लास्ट वीडियो जो हमारा था स्पेसिफिक सिम्टम्स, जो अपोजिट सिम्टम है उसको लेकर कैसे आप क्विक प्रेस्क्राइब करें और उस प्रेस्क्रिप्शन के नाते आपको कैसे सफलता मिलेगी क्विकली, जब भी पेशेंट आपके पास आते हैं कैसे जल्द से जल्द आप उसके लिए एक बेहतरीन रेमेडी सिलेक्शन करें। अपोजिट सिम्टम है, कुछ दवाइयाँ में एग्रावेट होता है, कुछ में एमिलियोरेट होता है, मतलब कम होता है। तो वो चीज़ अगर आप जान गए तो क्विकली आप प्रेस्क्राइब कर सकते हैं, जो आपको एक बहुत ही स्पेशलिस्ट होम्योपैथ बना देगा। उसके बारे में हमने डिस्कस किया था और आपने बहुत अच्छा सराहा, उसको बहुत अच्छा प्यार दिया। मैं आपके तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज भी मैं आपको जिस टॉपिक पर बताऊंगा आप उसको भी गौर से देखिए, वो भी एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा सीक्रेट है जो आमतौर पर किसी को नहीं पता, कहीं किताबों में इतनी जल्दी डिटेल में नहीं लिखा है। हमने जो उसको कलेक्ट किया है उस चीज़ को मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। बहुत ही स्पेसिफिक चीज़ है, antagonistic remedies. जी हाँ दोस्तों, दो रेमेडीज आपस में दुश्मन है। एक रेमेडी के यूज़ करते हुए दूसरे कौन से रेमेडीज हैं जो उसको यूज़ नहीं करना है आपको। बहुत ही खतरनाक होता है ऐसे रेमेडीज को आपस में मिला के यूज़ करने को। ये चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल बताऊंगा, वो तमाम तेईस इंपॉर्टेंट रेमेडीज़ के बारे में बताऊंगा जो कि यूज़ करते समय जिन रेमेडीज़ को दूसरे कौन-कौन से रेमेडीज़ है जिसको आप एक साथ या उसके बाद फॉलोअप नहीं करना है, जिसको जानने के बाद आप एक अच्छे, बहुत अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर बन जाएंगे। चाहे आपके पास डिग्री हो ना हो, लेकिन ये चीज़ जो भी मैं वीडियोस बना रहा हूँ स्पेसिफिक चीज़ें, इसको जान लेने के बाद, इसको याद रख लेने के बाद आप एक टॉप गोल्ड मेडलिस्ट जो होम्योपैथी डॉक्टर है उससे भी कई बेहतरीन नॉलेज आपके पास आ जाएगा। तो वो चीज़ मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। हर एक वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा, आपके नॉलेज के लिए, आपके इस्तेमाल करने के लिए दवाइयाँ बहुत ही snapshot Prescribing रहेगा। तो ये सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे हैं क्लिनिकल मटेरिया मेडिका का, तो बने रहिए मेरे हर एक चीज़ों में। आज antagonistic remedies के बारे में मैं विस्तार पूर्वक बताऊंगा कौन-कौन सी रेमेडी है, वो आप अच्छी तरह देखें और याद रखिए। मैं उसको स्लाइड के माध्यम से बताऊंगा जो कि आपको समझने के लिए, याद रखने के लिए और लिखने के लिए बहुत ही बेहतरीन सफलता मिले और आप उसको जल्दी से जल्दी याद कर लें। तो स्लाइड्स के माध्यम से देखते हैं, मैं यहाँ पर पेश करने वाला हूँ, आप ज़रूर देखिए, अंत तक ज़रूर देखें, आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए देखते हैं। तो आइए जानते हैं उस लिस्ट ऑफ antagonistic remedies के बारे में और डिटेल आप इसको याद ज़रूर रखना। सबसे पहला है acetic acid should not be used followed with borax, causticum, nux vomica, ranunculus, sarsaparilla. Ammonium carbonate should not be used followed by lachesis, apis. इसके बाद रस्टॉक्स नहीं देना है आपको।
नेक्स्ट है बेलाडोना, जिसके साथ आपको या बाद डलकामेरा नहीं देना है, बेंजोइक एसिड के साथ या बाद कोपेवा, कैम्फोर के साथ या बाद काली नाइट्रिकम बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, जो कि आपके लिए ख़तरा हो सकता है। नेक्स्ट हम जानते हैं उसका अगला जो स्लाइड है कैंथरिस, उसके बाद कॉफिया नहीं देना, कार्बोवेज के साथ या बाद क्रियोजोट, कॉस्टिकम के साथ या बाद coffea, colocynth, acetic acid, kali nitricum, nux vomica, phosphorus. वैसे कैमोमिला उसके साथ या बाद जिंक नहीं यूज़ करना है, चाइना उसके साथ या बाद डिजिटालिस, सेलेनियम ये यूज़ नहीं करना है, कॉक्यूलस के साथ या बाद कोफिया उसको भी यूज़ नहीं करना है, अननेसेसरी एग्रावेशन हो सकता है। नेक्स्ट आते हैं कॉफिया के बाद या साथ cantharis, causticum, cocculus, colocynth and ignatia नहीं यूज़ करना है। डलकामेरा के साथ बेलाडोना और लाकेसिस नहीं यूज़ करना है। इग्नेशिया के साथ कॉफिया या नक्सवोमिका नहीं यूज़ करना है आपको। इपिका के साथ आपको चाइना ओपियम नहीं लेना है। काली नाइट्रियम के साथ कैम्फोर, कॉस्टिकम, रानुकुलस ये एंटागोनिस्टिक है। लैकेसिस का antagonistic ammonium carb, dulcamara, nitric acid, sepia है, जो आपको एट टाइम नहीं यूज़ करना है। लाइकोपोडियम के साथ नक्स मोस्टाटा, मैर्कॉर, मैर्क्स, मैर्क, मर्कसॉल के साथ लैकेसिस साइलिशिया, नाइट्रिक एसिड के साथ लैकेसिस, ये सब अपने विरोधी होते हैं, इसको एक साथ नहीं यूज़ करना है, ख़तरे में पड़ सकते हैं आप, ठीक है। फिर उसके बाद नक्समॉस के साथ लाइकोपोडियम, नक्सवोमिका, पल्सेटिला ये भी नहीं यूज़ करना है। रस्टॉक्स, साइलिशिया, स्क्विला भी नहीं यूज़ करना है। नक्सवोमिका के साथ acidic acid, causticum, ignatia, nux mos, zinc नहीं यूज़ करना है। वैसे फॉस्फोरस के साथ कॉस्टिकम भी एंटागोनिस्टिक है। पल्सेटिला के साथ नक्समॉस, सारसापरिला के साथ एसिडिक एसिड, सेलेनियम के साथ चाइना, ये सब एंटागोनिस्टिक है, आपस में विरोधी है। अननेसेसरी एग्रावेशन और प्रॉब्लम बढ़ सकता है, कुछ भी नया सिम्टम्स आ सकता है। वैसे सेपिया के साथ लैकेसिस, साइलिशिया के साथ मैर्कसॉल या नक्स मोस्टाटा यूज़ नहीं करना है। इसमें जो जो सिम्टम्स प्रूविंग हुए हैं, अननेसेसरी एग्रावेशन हो सकता है या आपका जो भी बीमारी है वो बढ़ के कुछ ज़्यादा हो सकता है, जिसको फिर टैकल करना मुश्किल हो जाता है। वैसे सल्फर एक डीप एक्टिंग है, उसके साथ नक्स मॉस नहीं लेना है। जिंकम मेटालिकम के साथ कैमोमिला और नक्सवोमिका उसके साथ या उसके बाद नहीं यूज़ करना है, जो कि एंटागोनिस्टिक होते हैं, आपस में विरोधी या शत्रु होते हैं, उसको नहीं यूज़ करना है।
तो दोस्तों ये था आज का जो सीरीज़ क्लिनिकल मटेरिया मेडिका का एक और एक बेहतरीन वीडियो, जिसमें हमने जाना एंटागोनिस्टिक रेमेडीज़ के बारे में, जो आपस में मिलकर यूज़ नहीं करना, एक साथ यूज़ नहीं करना है, या फिर उन रेमेडीज़ के बाद जो जो एंटागोनिस्टिक रेमेडीज़ है उनको यूज़ नहीं करना है, जो कि शरीर के लिए खतरा हो सकता है। तो इसको आप अच्छी तरह से याद रख लेना और ज़रूर इसको फॉलो करना, ज़रूर आपको होम्योपैथी के प्रैक्टिस में सफलता मिलेगी। और अगर घर में भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आप जो इसको दुष्परिणाम है, जो एग्रावेशन है, उससे बच पाएंगे और एक बहुत ही बढ़िया होम्योपैथी डॉक्टर बन के हर एक बीमारी को क्योर कर पाएंगे।
तो ऐसे ही बने रहिए हमारे हर एक वीडियो के साथ और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर मेरा जो नया चैनल है doctor Santosh health care international, जो पुराना चैनल है Dr Santosh Kumar Padhy, दोनों को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जो है उस पर ज़रूर क्लिक कर लें ताकि जो भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तुरंत नोटिफिकेशन के द्वारा आप तक पहुँचे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।